इस question को देखिएगा, question आपके समाइन 4 है, हम सब ला होल्स are majority charge carriers, आपके पता होल्स majority charge carriers करेज काम भी करते हैं आपके पास दो तरहा के semiconductor होते हैं, एक होता है P type और एक होता है N type एक्षिनल नहीं दोनों सेमिकंडुक्टर के होता है यह इंट्रिंसिक सेमिकंडुक्टर का पार्ट है किसका इंट्रिंसिक इंट्रिंसिक सेमिकंडुक्टर का पार्ट है एक होता पी टाइप दोसरे क्या होता है आपके पास N-type अगर आप P-type की बात करते हो तो P-4 होता है positive और वही N-4 होता है negative ठीक है तो positive तब बनता है semiconductor जब उसके पास holes होते हैं क्या होते हैं? holes होते हैं तो ये P-type semiconductor के पास जो majority में होते हैं वो holes होते हैं जबकि negative बाले के पास electrons होते हैं होपसो ये वाली बात आपको समझ में हो गई holes और electronों का खेल है बाकि सब कुछ खतम P-type के पास holes ज़ादा होते हैं तो holes के पास जो charge पाहे जाता है वो positive और जहेर सी बात है electron के पास charge पाहे जाता है negative तो P-type semiconductor अगर है आपके पास तो पहली बात तो ये एक intrinsic semiconductor नहीं बचा ये एक extrinsic semiconductor है जिसके अगर आपने impurity मिला है थी वो भी trivalent है semiconductor आपका P-type का बन गया अब P-type semiconductor जो होता है उसके अगर अगर majority charge carriers की बात करोगे तो वो holes होते हैं और वहीं अगर N-type के अंदर majority charge carriers की बात करोगे तो वो electrons होते हैं ये question बहुत बार question पूछा गया ये question अलगल exam में अलग-अलग format के हिसाब से पूछा गया लेकिन पूछा बहुत बार गया तो clear करने है इस question को 2017 में ये board exam में पूछा गया था Thank you so much